गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम अध्ययन करेंगे cell membrane of prokaryotic cell और यू बैक्टीरिया। इससे पहले के वीडियो लेक्चर में हमने अध्ययन किया था स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियल सेल और उसमें जो सबसे बाहर की जो सेल वाल होती है बैक्टीरिया की सेल वाल, उसका क्या कंपोजिशन होता है, उसकी क्या स्ट्रक्चर होती है, उसमें कौन-कौन से केमिकल कंपोजिशन होता है, ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया की सेल वाल का कंपोजिशन क्या होता है, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया की सेल वाल का कंपोजिशन क्या होता है, उसके बारे में अध्ययन किया था। आज हम देखते हैं सेल मेम्ब्रेन या जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं उसके बारे में। तो जो यू बैक्टीरिया की सेल मेम्ब्रेन है वो यूकैरियोट्स के जैसे ही लिपोप्रोटीन की बनी होती है और उसमें कुछ मात्रा में आपके कार्बोहाइड्रेट भी प्रेजेंट होते हैं। लेकिन जो बैक्टीरिया की सेल मेम्ब्रेन होती है उसमें कोलेस्ट्रॉल एब्सेंट होता है, जो कि एनिमल सेल का एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट होता है, जबकि यू बैक्टीरिया में यह एब्सेंट होता है। लेकिन जो आपका माइकोप्लाज्मा होता है उसकी सेल मेम्ब्रेन में कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है। अब सेल मेम्ब्रेन की एक महत्वपूर्ण संरचना होती है कि यह जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन हम जानते हैं कि बाइलेयर्ड स्ट्रक्चर होती है, तो इसमें क्या होता है कि बैक्टीरिया में जो इनर प्लाज्मा मेम्ब्रेन है वो कहीं कहीं फोल्ड होकर के, रिट्रैक्ट होकर के और कुछ सेप्टल और लेटरल स्ट्रक्चर्स बनाती है, जिनको अपन मीजोजोम्स कहते हैं, मीजोजोम्स। और इन मीजोजोम्स की खोज है वो सर्वप्रथम जेम्स नाम के साइंटिस्ट ने की थी। ये माइटोकॉन्ड्रिया के समान संरचनाएँ होती है जिनमें ऑक्सीडेटिव एंजाइम्स पाए जाते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं मीजोजोम्स, आपके सेप्टल मीजोसोम जिसको परिधीय मीजोजोम कहते हैं, और एक होता है आपका लेटरल, वो सॉरी लेटरल मीजोजोम जिसको अपन सॉरी सेप्टल मीजोजोम जिसको केंद्रीय मीजोजोम भी बोलते हैं, और दूसरा लेटरल या जिसको परिधीय मीजोसोम भी कहते हैं, और इसको कॉन्ड्रियोइड के नाम से भी जाना जाता है। जो परिधीय मेसोसोम हैं वो आपके सेल मेम्ब्रेन के पास में स्थित होते हैं और इनका मुख्य कार्य है वो सेलुलर रेस्पिरेशन, कोशिकीय श्वसन और सेल वॉल सिक्रीशन में हेल्प करना है। मीन जो आपका कोशिकीय संवहन, श्वसन और कोशिका भित्ति स्रावित करना। जबकि सेंट्रल मीजोसोम है वो आपके cytoplasm में गहराई में सिचुएटेड होते हैं और इनका प्रमुख कार्य है रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए और सेल डिवीजन में हेल्प करना। समझ गए? तो सेंट्रल मीजोसोम का कार्य है डीएनए रेप्लिकेशन और सेल डिवीजन में हेल्प करना, जबकि जो आपका पेरिफेरल या जिसको लेटरल मीजोसोम कहते हैं उसका कार्य है सेल वॉल सिक्रीशन और cellular respiration. Function of mesosome, material transportation, respiration, biosynthesis of penicillin binding protein है, वो भी कौन सिंथेसाइज करता है? बैक्टीरिया ही करता, वो सॉरी आपका मीजोसोम करता है। पार्टिसिपेट इन सेल डिवीजन, ये इसके मीजोसोम के कार्य हैं। नेक्स्ट जो आता है सेल मेम्ब्रेन के अंदर की तरफ, वो होता है आपका cytoplasm, कोशिका द्रव्य। You bacteria का जो cytoplasm है वो मेनली उसमें सेल ऑर्गेनल्स तो एब्सेंट होते हैं, ओनली राइबोसोम पाया जाता है। बाकी सभी सेल ऑर्गेनल जैसे आपका माइटोकॉन्ड्रिया है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, लाइसोसोम है, गोल्जी बॉडी है, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया, ये सभी क्या होते हैं? एब्सेंट। लेकिन आपका राइबोसोम पाया जाता है जो सेवेंटी एस प्रकार का होता है। दूसरा, इसमें जो ऐसे एनिमल सेल में आपका जो मूवमेंट पाया जाता है जिसको साइक्लोसिस कहते हैं, जीव द्रव्य प्रवाह है, वो बैक्टीरिया के cytoplasm में नहीं पाया जाता। राइबोसोम, राइबोसोम है वो बहुत सारे होते हैं इसमें बैक्टीरिया में, और उनकी जो डायमीटर है वो 15 से 20 नैनोमीटर और 70 एस प्रकार के होते हैं, जो cytoplasm में है वो वितरित रहते हैं। और इनका प्रमुख कार्य आपको पता है कि प्रोटीन सिंथेसिस, राइबोसोम का मेन वर्क क्या है? Protein synthesis. और ये जो राइबोसोम है वो सेंसिटिव होते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन और इरिथ्रोमाइसिन एंटीबायोटिक के अगेंस्ट में। जब भी अपन हम किसी बैक्टीरिया के अगेंस्ट में कोई एंटीबायोटिक देते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन और इरिथ्रोमाइसिन, तो वो क्या करती है कि वो बैक्टीरिया के जो प्रोटीन सिंथेसिस हैं, जो ट्रांसलेशन की प्रोसेस है, उसको क्या करेंगे? इनहिबिट, राइबोसोम का इनहिबिट करेंगे। राइबोसोम के अलावा इसके cytoplasm में एक होता है प्लाज्मिड्स। क्या होता है? प्लाज्मिड। प्लाज्मिड है वो एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए का पा-, पार्ट होता है जो सर्कुलर होता है और यह प्लाज्मिड है वो डबल स्टैंडर्ड डीएनए मॉलिक्यूल होता है। क्या होता है? डबल स्टैंडर्ड डीएनए मॉलिक्यूल, जिससे ये अपना स्वयं है प्रतिलिपिकरण या सेल्फ रेप्लिकेशन कर सकता है। और इसके अतिरिक्त इसमें कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट जीन्स पाई जाती है जो इसको रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती है एंटीबायोटिक के अगेंस्ट में। इसके अतिरिक्त इसमें कुछ विरुलेंस फैक्टर पाए जाते हैं। लेकिन ये ध्यान रखना कि जो प्लाज्मिड हैं वो एक्स्ट्रा क्वालिटी प्रोवाइड करता है किसको? बैक्टीरिया को। बैक्टीरिया को प्लाज्मिड की प्रेजेंस है वो एक्स्ट्रा क्वालिटी प्रोवाइड करता है, जैसे कि आपका एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस है और फर्टिलिटी प्लाज्मिड हैं जो कॉन्जुगेशन में हेल्प करते हैं। लेकिन ये बैक्टीरिया की सर्वाइवेबिलिटी, बैक्टीरिया के सर्वाइवेबिलिटी के लिए ज़रूरी नहीं है। अगर जिस बैक्टीरिया में प्लाज्मिड प्रेजेंट नहीं है वो भी क्या करेगा? सर्वाइव तो करेगा। इसलिए प्लाज्मिड हैं वो बैक्टीरिया की सर्वाइवेबिलिटी के लिए आवश्यक नहीं है, लेकिन उनकी प्रेजेंस है जिस बैक्टीरिया में होती है उनको एक्स्ट्रा क्वालिटी प्रोवाइड कर देती है। इसके अतिरिक्त जो आपका cytoplasm है उसमें स्टोरेज ग्रेन्यूल्स और फोटोसिंथेटिक स्ट्रक्चर हैं वो भी प्रेजेंट होते हैं बैक्टीरिया के cytoplasm में। जो स्टोरेज ग्रेन्यूल है वो ग्लाइकोजन और वोल्यूटिन ग्रेन्यूल्स का क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। ग्लाइकोजन ग्रेन्यूल्स हैं वो आपके कार्बोहाइड्रेट का स्टोरेज करते हैं, जबकि वोल्यूटिन ग्रेन्यूल्स क्या करते हैं, मेटाक्रोमेटिक ये पार्टिकल होते हैं जो आरएनए के बने होते हैं और आरएनए के स्टोरेज नाइट्रोजन और फास्फोरस के रूप में करते हैं। साइनोबैक्टीरिया में जो आपका पर्पल और ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया होता है उसमें फोटोसिंथेटिक स्ट्रक्चर भी पाई जाती है, जिसमें अनेक बहुत सारे क्रोमेटोफोर्स हैं वो बिखरे हुए रहते हैं। Now flagella, flagella को अपन आगे अलग से विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। लास्ट इसमें जो आपका सेल वाल हो गया, सेल मेम्ब्रेन हो गई, सेल मेम्ब्रेन में आपका मीजोसोम हो गया और cytoplasm, cytoplasm में आपका राइबोसोम और जो आपके स्टेरॉइड ग्रेन्यूल्स और फोटोसिंथेटिक स्ट्रक्चर है। लास्ट जो इसकी स्ट्रक्चर में, सेल स्ट्रक्चर में जो न्यूक्लियर मटेरियल जिसको कि अपन nucleoid या जीनोफोर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसका जो बैक्टीरिया का न्यूक्लियस है वो वेल डेवलप नहीं होता, इंसिपिएंट प्रकार का न्यूक्लियस पाया जाता है जिसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है और न्यूक्लियोलस भी एब्सेंट होती है, केंद्रक झिल्ली और केंद्रिका। इसलिए इसका जो न्यूक्लिक मटेरियल है उसको nucleoid के नाम से जाना जाता है। ये किसी बैक्टीरिया में एक में संख्या में एक भी हो सकते हैं और बहुत सारे भी हो सकते हैं। इसको इंसिप nucleoid या जीनोपोर भी कहा जाता है। अब आता है बैक्टीरिया की जो स्पेशल स्ट्रक्चर है जिसको कि अपन capsule कहते हैं। जो बैक्टीरिया की आपने, जब मैंने आपको सेल स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरिया का डायग्राम दिखाया था उसमें देखना कि जो बैक्टीरिया की सेल वाल होती है उसके चारों तरफ एक लेयर प्रेजेंट होती है जिसको अपन capsule कहते हैं, और ये बैक्टीरिया की सेल वाल के सबसे बाहर की तरफ प्रेजेंट होती है। तो जिन बैक्टीरिया में ये capsule पाया जाता है उनको कैप्सुलेटेड बैक्टीरिया कहते हैं। ये भी जो capsule का फॉर्मेशन है वो सेल मेम्ब्रेन के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? सेल मेम्ब्रेन के द्वारा। और यह capsule है वो पॉलीसेकेराइड या पॉलीपेप्टाइड का बना होता है। किसका? पॉलीसेकेराइड या पॉलीपेप्टाइड, मतलब या तो आपका कार्बोहाइड्रेट का पॉलीमर होगा या प्रोटीन एमिनो एसिड का पॉलीमर होता है। अब जिन बैक्टीरिया में ये capsule पाया जाता है उनको ये पैथोजेनिसिटी, पैथोजेनिसिटी रोगकारी प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है, और ये जीवाणु की या बैक्टीरिया की हैं वो डब्ल्यूबीसी से प्रोटेक्शन करता है। जब भी किसी बैक्टीरिया के सॉरी बैक्टीरिया है किसी ह्यूमन बीइंग या एनिमल सेल के अंदर एंटर करेगा तो जब एनिमल सेल में डब्ल्यूबीसी जो प्रेजेंट होती है वो क्या करती है, फेगोसाइटिक नेचर की होती है और वो इनको डिस्ट्रॉय करती है। लेकिन ये capsule क्या करता है कि जिन बैक्टीरिया में प्रेजेंट होता है उनको ये डब्ल्यूबीसी के अटैक से बचा लेता है और यह बैक्टीरिया के कॉलोनी फॉर्मेशन में हेल्प करता है।
They are not essential to cell viability and some strains within a species will produce a capsule while others do not. Capsules are often produced in vivo or on a eutrophic medium and lost during in vitro culture. जो आपका capsule है वो इन विट्रो मतलब लैब कंडीशन में है, उसको प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता है। फंक्शन क्या क्या है capsule के? एक तो ये मोटिलिटी में हेल्प करता है, दूसरा ये पैथोजेनिसिटी कैपेसिटी है वो प्रोवाइड करता है बैक्टीरिया को, और एंटीजेनिक प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है। नाउ इसके बाद में आता है आपका flagella of bacteria. Flagella of bacteria, capsule के बाद में flagella. Flagella है वो उन बैक्टीरिया में प्रेजेंट होती है जिनमें मोटिलिटी प्रॉपर्टी पाई जाती है। जो गतिशील बैक्टीरिया होते हैं उनमें flagella पाई जाती है, क्योंकि यह लोकोमोटरी ऑर्गेनल्स हैं। Flagella मेड अप ऑफ या consist of a number of proteins that are called flagellins, क्योंकि flagella है वो फ्लैजिलिन प्रोटीन की बनी होती है और एक flagella का जो डायमीटर है वो 20 नैनोमीटर से होता है और जो लंबाई है वो उसकी जो डायमीटर से 10 टाइम्स क्या होती है ज़्यादा। मीन आपका अगर 20 नैनोमीटर उसकी डायमीटर है तो लेंथ है जो उसकी कितनी होगी 200 नैनोमीटर के आसपास। Flagella का डायमीटर छोटा होने की वजह से अपन इसको जो नॉर्मल आपका लाइट माइक्रोस्कोप होता है उससे नहीं देख सकते बिना किसी स्टेनिंग के। इसलिए जब भी आपको flagella को देखना होता है बैक्टीरिया में तो सबसे पहले उसको क्या किया जाता है, स्टेन किया जाता है, जिससे उसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ जाता है। ये देखिए आप डायग्राम में जो ये स्पाइरल शेप्ड स्ट्रक्चर्स हैं जो दिख रही हैं वो बैक्टीरिया की क्या है, flagella. अब flagella के आधार पे भी कैसे उनका अरेंजमेंट है, कितनी पाई जाती है, उसके आधार पे भी बैक्टीरिया को क्लासीफाई किया गया है। According to the number and distribution of flagella, flagella of bacteria can be classified into four types. Monotrichity, monotrichity ऐसे बैक्टीरिया जिनमें एक ही flagella प्रेजेंट होती है, कितनी, एक ही, उनको मोनोट्राइकस या मोनोट्राइकेटी बैक्टीरिया कहते हैं। एम्फीट्राइकस, जिन बैक्टीरिया में जो सेल वॉल के दोनों तरफ, दोनों तरफ क्या हो, एक एक flagella हो, तो उसको कहते हैं एम्फीट्राइकस। दोनों तरफ अगर एक ही साइड में प्रेजेंट हो तो मोनोट्राइकस, अगर दोनों तरफ प्रेजेंट हो तो उसको कहते हैं एम्फीट्राइकस। लोफोट्राइकस, ऐसे बैक्टीरिया जिनमें flagella का एक ही तरफ बंच पाया जाता है। मोनोट्राइकस में एक ओनली सिंगल flagella होगी, जबकि लोफोट्राइकस में एक ही साइड में बहुत सारे flagella प्रेजेंट होंगे, तब उसको लोफोट्राइकस बैक्टीरिया कहते हैं। नेक्स्ट है पेरीट्राइकेटी या पेरीट्राइकस flagella. जब बैक्टीरिया की सेल के चारों तरफ बहुत सारे flagella प्रेजेंट हो, चारों तरफ क्या है, चारों तरफ। लोफोट्राइकस में तो केवल एक ही साइड में बहुत सारे flagella प्रेजेंट होंगे, जबकि पेरीट्राइकस के अंतर्गत आपके सेल के चारों तरफ बहुत सारे flagella प्रेजेंट होंगे। तो इस प्रकार flagella के आधार पर बैक्टीरिया मोनोट्राइकेट, एम्फीट्राइकेट, लोफोट्राइकेट और पेरीट्राइकेट प्रकार के होते हैं। कुछ ऐसे बैक्टीरिया भी होते हैं जिनमें flagella क्या होती है, एब्सेंट, उनको कहते हैं एट्राइकस, एट्राइकस। नेक्स्ट है पिलाई। क्या है? Pili. Pili are hair like projections of the cell. They are known to be receptor for certain bacterial viruses. Chemical nature is pilin. Pili भी हैं वो बैक्टीरिया में आपके जो सेल वॉल होती है उसके ऊपर हेयर के समान, हेयर के समान क्या होती है, स्ट्रक्चर होती है, जो कि flagella से भी क्या होती है, छोटी। flagella से भी क्या होती है, छोटी होती है, और इनको हम पिलाई कहते हैं। जो पिलस एक सिंगुलर वर्ड है, जबकि पिलाई है वो प्लूरल शब्द है। अब ये पिलाई भी दो प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, लॉन्गर पिलाई और शॉर्टर पिलाई। लॉन्गर पिलाई है उसको अपन एफ पिलाई या सेक्स पिलाई भी कहते हैं। लॉन्गर पिलाई को अपन सेक्स पिलाई या एफ पिलाई भी कहते हैं, जो कि केवल किसमें, मेल या डोनर बैक्टीरिया में ही पाया जाती है और यह कॉन्जुगेशन में हेल्प करती है। किसमें? कॉन्जुगेशन में। अब आप इधर ये देखिए, जो राइट हैंड साइड में आपका डायग्राम है उसमें जो पिलाई है उसकी लेंथ क्या है, ज़्यादा, क्या है, ज़्यादा। और ये केवल आपके मेल जो बैक्टीरिया हैं उसी में पाया जाता है और यह कॉन्जुगेशन में हेल्प कर रही है। इससे जो जेनेटिक मटेरियल है आपका मेल बैक्टीरिया से किस में जाता है, फीमेल में। दूसरी है जिसको अपन शॉर्टर पिलाई या ऑर्डिनरी पिलाई या फिम्ब्री के नाम से जाना जाता है। दूसरी है उसको ऑर्डिनरी पिलाई या फिम्ब्री के नाम से जाना जाता है, जो कि केवल अटैचमेंट का कार्य करती है। किसमें, अटैचमेंट। और ये क्या होती है, रिजिड। दूसरे शब्दों में इसको इन्फेक्टिव पिलाई भी कहते हैं। तो इसके तीन नाम हो गए, ऑर्डिनरी पिलाई, शॉर्टर पिलाई या फिम्ब्री या इन्फेक्टिव पिलाई। जबकि जो दूसरी है उसका लॉन्गर पिलाई या सेक्स पिलाई या हैप्पी पिलाई के नाम से जाना जाता है। ये आपके फंक्शन हो गया। जो ऑर्डिनरी पिलाई है उसका काम है एडिशन का, जबकि सेक्स पिलाई का काम है वो कॉन्जुगेशन। अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर है वो स्पोर, वो अपन नेक्स्ट क्लास में अध्ययन करेंगे। Thank you.